हेलो दोस्तों, मैं हूं अजीत। मैं आपको बता दूं, matter का जो electricbike है काफ़ी अट्रैक्टिव बनाया गया है और ये काफ़ी तबाही मचा रहा है दोस्तों। इस वजह से इसका प्राइस हाई कर दिया गया है और इसमें आपको कितने कलर अवेलेबल देखने को मिलेंगे उसके बारे में भी आज मैं आपको बताने वाला हूं। चलिए दोस्तों, इसका रेंज कितना है वो भी मैं आज आपको बताऊँगा। चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके हेडलाइट की बात करें तो कुछ इस प्रकार से आपको अट्रैक्टिव हेडलाइट देखने को मिल जाता है। ऊपर नंबर प्लेट देखने को मिल जाता है, एलईडी लाइट देखने को मिलेगा। टेल लाइट की बात करें तो ये भी आपको एलईडी ही देखने को मिलेगा दोस्तों। वैसे आपको जो इसमें मीटर दिया गया दोस्तों वो भी आपको डिजिटल ही मीटर देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों डिजिटल है तो डिजिटल मीटर आपको देखने को मिलेगा, स्पीड मीटर। और बात करें दोस्तों इसके इंजन की, तो इसका जो इंजन है काफ़ी अलग बनाया गया है, जो कि ये आपको नॉर्मल इंजन जैसा आवाज़ इसमें देगा, जो कि आप देख सकते हैं काफ़ी अलग इंजन देखने को मिल जाता है। एकदम सेम आपको लगेगा ये पेट्रोल वाली इंजन है। और बात करें इसके फ्यूल टैंक की, तो इसमें आपको जो फ्यूल टैंक है आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। इसमें आपको फ्यूल नहीं डालना दोस्तों, इसमें आपको चार्जिंग लगाना है, जो कि आपका चार्ज हो जाएगा bike. और इसका जो सीट है आपको टू सीटर देखने को मिल जाता है कुछ इस प्रकार से। ये भी आपको काफ़ी अट्रैक्टिव दिया गया है, जैसा कि आपको बजाज पल्सर में देखने को मिल जाता है स्प्लिट सीट और डुअल सीट, वैसा भी इसमें आपको देखने को मिल जाता है। बात करें रियल टायर की, तो इसमें आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाता है दोस्तों, जो कि ट्यूबलेस टायर भी ये आपको देखने को मिल जाएगा इस bike में। और बात करें दोस्तों इसके फ्रंट टायर की, तो इसमें भी आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाता है दोस्तों। ये भी आपको ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों। इसमें आपको दोनों में डिस्क ब्रेक अवेलेबल देखने को मिल जाते हैं। और जो इसका सस्पेंशन है काफ़ी अलग दिया गया है दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं इसका जो सस्पेंशन है काफ़ी अलग बनाया गया है और काफ़ी अच्छा है दोस्तों। और इसके नंबर प्लेट की बात करें तो कुछ इस प्रकार से आपको बैक में इसका नंबर प्लेट देखने को मिल जाता है, एथर की ब्रांडिंग में, और ग्रीन देखने को मिल जाता है दोस्तों इसका, क्योंकि ये दोस्तों इन्वायरमेंट के लिए काफ़ी अच्छा है, इस वजह से इसका ग्रीन नंबर प्लेट दिया गया है ताकि पता चल सके electricbike है। और इसका जो आपको कुछ इस प्रकार से शेप देखने को मिल जाता है टैंक पे, जो कि काफ़ी अलग बनाता है। डिस्क ब्रेक आप देख ही सकते हैं, फ्रंट का डिस्क ब्रेक है। और मैं बात करूँ दोस्तों इसके प्राइस की, तो इसमें आपको काफ़ी हाई कर दिया गया, जैसे कि प्राइस एक शोरूम प्राइस आपको एक लाख तिरपन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, इंश्योरेंस की बात करें दस हज़ार दो सौ अड़सठ रुपये और ऑन रोड प्राइस की बात करें तो एक लाख चौंसठ हज़ार दो सौ सड़सठ रुपये देखने को मिल जाता है अभी का ये जो प्राइस है। और पहले था उसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। इसका जो पहले का प्राइस था कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाता है, एक लाख तिरालीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, इंश्योरेंस आपको आठ हज़ार आठ सौ तीस रुपये, ऑन रोड प्राइस आपको एक लाख बावन हज़ार आठ सौ उनतीस रुपये देखने को मिल जाता था, मगर अभी आपको दस हज़ार का फ़र्क देखने को मिल जाता है दोस्तों। आपको कुछ इस प्रकार से सामने का हैंडल का देखने को मिल जाता है। और बात करें दोस्तों इसकी राइडिंग रेंज की, तो इसमें आपको 125 किलोमीटर एक एक बार चार्ज करने पर दे देगी। और बैटरी चार्जिंग की बात करें दोस्तों तो आपको पाँच घंटे में आपको फुल चार्ज कर देगी। इसमें आपको यूएसबी पोर्ट देखने को भी मिल जाता है दोस्तों, आप अपना मोबाइल लगा कर चार्ज कर सकते हैं। इसकी मोटर पावर की बात करें दोस्तों तो इसमें आपको दस हज़ार वाट का इसमें आपको मोटर पावर देखने को मिल जाता है। वाइट और ब्लैक की कॉम्बिनेशन में दो कलर ही अभी अवेलेबल आपको देखने को मिल जाएगी। अगर हमारी जानकारी दोस्तों आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।